तो स्वागत है दोस्तों फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। हम यहाँ पर बात करें पाकिस्तान सुपर लीग 2024 के आज के इस मैच की, जो कि कराची किंग्स और लाहौर कलंदर के बीच में खेला जाएगा। और अब फिलहाल ये मैचेस आ चुके हैं नेशनल स्टेडियम कराची के मैदान पर वापस, जहां पर ऑलरेडी तीन मैचेस इस टूर्नामेंट के खेले जा चुके हैं। तो चौथा मैच होगा इस ग्राउंड के ऊपर और इन दोनों टीमों के बीच बैक बैक टू बैक तो नहीं करना चाहिए, लेकिन इस सीजन का दूसरा मैच होगा, जहां पर जो पहला मैच होता है उसमें कराची किंग्स की टीम ने जीता था और ऑब्वियसली जीता ही होगा, क्योंकि आपको पता ही है लाहौर कलंदर की जो टीम है इस टूर्नामेंट की सबसे खराब परफॉर्मेंस करने वाली टीम। हालांकि दोनों ही टीमों को अगर आप देखेंगे तो पॉइंट्स टेबल में नीचे से दूसरे नंबर पर है कराची किंग्स की टीम और सबसे नीचे है लाहौर कलंदर की। लाहौर कलंदर की टीम ने फिलहाल पिछला वाला मैच जीता इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर। अभी तक के जो आठ मैचेस इन्होंने खेले थे उसमें से छह हारे थे, एक मैच तो बारिश में धुल गया था और एकमात्र मैच अभी तक इन्होंने जीता है जो कि पिछला वाला मैच ही था। तो उसमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस इनका वापस आया होगा। ये टीम ऑलरेडी इस टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है, केवल इनको लीग स्टेज के ही मैचेस अब खेलने, उसके बाद इनके कोई जगह बचेगी नहीं। हालांकि पिछले सीजन की चैंपियन टीम है। इसके अलावा कराची किंग्स की टीम की बात करें तो इनकी भी होप लगभग लगभग खत्म हो रही है। हालांकि कुछ मौके हैं इनके पास, अभी तक आठ मैचेस में से तीन जीता है, बाकी पांच हारे हैं। इस मैच को भी अगर जीत लेते तो थोड़ी सी आसानी इनकी बनी रहेगी। तो इस टूर्नामेंट में बने रहना भी इनका एक बड़ा रोल होगा। बाकी जो लाहौर की टीम है काफ़ी प्रयोग करेगी, क्योंकि टूर्नामेंट से ऑलरेडी बाहर हो चुकी है। पिछले मैच में भी इन्होंने ठीक ठाक प्रयोग किए, काफ़ी सारे उसका फायदा भी हुआ। ये मैच है नौ मार्च को शाम को साढ़े सात बजे से भारत के समय के हिसाब से मैच खेला जाएगा नेशनल स्टेडियम कराची के उस मैदान पर, जहां पर इस सीजन के तीन मैचेस खेले जा चुके हैं। और इन तीनों ही पीएसएल मैचेस में जो इस सीजन की है उसमें हमको साफ देखने को मिला कि एक ऐसी विकेट, ड्राई विकेट यहां पर देखने को मिली, जहां पर इसके पहले पिछले साल 2023 में अक्टूबर नवंबर में बहुत सारे T twenty match domestic level पर खेले गए थे। हालांकि जो पर्टिकुलर पिचेस यूज की गई पीएसएल के अंदर वो पिच यूज नहीं की गई थी उन डोमेस्टिक मैचेस में, लेकिन बहुत ही ड्राई विकेटें थी, पानी वहां पर दिया नहीं गया था। उसका नतीजा ये निकला कि ये पिच ऐसी भी पिच निकल करके आई जहां पर अगर आप रन बनाने जाते हैं, एक्सिलरेट करने की कोशिश करते हैं, रन रेट को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो आप विकेटें गंवाएंगे। इसी वजह से यहाँ पर आपको 160, 170 का मैक्सिमम स्कोर ही देखने को मिलेगा। और ज़्यादातर यहाँ पर टीमें टॉस जीत करके पहले फील्डिंग करना प्रेफर करती हैं, ताकि सामने वाली टीम का एक स्कोर को आसानी से लक्ष्य को पीछा करते हुए इस मैच को जीतने की कोशिश करें, जो कि पहले दो मैचेस में हुआ भी। पहले मैच में अगर आप जाकर के देखें, उसके पहले थोड़ा सा पिच को भी देख लीजिए, काफी सारे क्रैक्स देखने को मिले थे पिछले दोनों ही मैचेस में, जो पिचेस पिछले तीन में से जो दो मैचेस उसमें जो यूज की गई पिचेस। और ये भी हमको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अब कुछ गैप के बाद यहाँ पर मैचेस खेले जा रहे हैं तो ये क्रैक्स थोड़े से कम हो जाएंगे क्योंकि पिचेस पर रोल किया जाएगा। लेकिन ड्राइनेस अगर विकेट पर ठीक उसी तरह से बनी रही, जिसका अपडेट आपको मैं टेलीग्राम पर करूंगा कि क्या एक्चुअली सेम उसी तरीके से ड्राइनेस का लेवल है पिच पर या थोड़ा सा चेंज हुआ है, थोड़ी सी नमी है पिच पर, तो वो तो काफ़ी जरूरी होगा जानना। बाकी जो तीन मैचेस इस ग्राउंड पर खेले गए अभी तक इस सीजन के अंदर, जिसमें से लास्ट वाला मैच था मुल्तान सुल्तान और कराची किंग्स का इसी मैदान पर, जहां पर मुल्तान सुल्तान की टीम ने एक सौ नवासी रन बनाए तीन विकेट पर और कराची किंग्स की टीम एक सौ उनहत्तर रन ही बना पाई। और कराची किंग्स की टीम की बैटिंग उनकी कमजोरी रही है काफी हद तक, जिसमें इनके जो कप्तान है खुद शान मसूद सौ के भी स्ट्राइक रेट से रन नहीं बना पा रहे। और इस यही एक नतीजा था कि कराची किंग्स की टीम ने इस सीजन के तीनों मैच में हिस्सा तो लिया, लेकिन तीन में से जीता केवल अगर आप देखें तो केवल जीता कोई भी मैच नहीं, जहां पर पहले मैच में इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ पैंसठ रन बनाए थे पांच विकेट के नुकसान पर। उसके जवाब में इस्लामाबाद की टीम ने एक सौ उनहत्तर रन बना दिए केवल तीन विकेट गंवा करके, जहां पर पहली इनिंग में दो पेस को दो स्पिन को, सेकंड इनिंग के अंदर एक पेस को दो स्पिन को मिली। पावर प्ले की जो शुरुआत रही दोनों ही इनिंग्स के अंदर, पहली इनिंग का भी शुरुआत अच्छा था, छियालीस पर एक विकेट गिरा था, लेकिन सेकंड इनिंग के उससे भी बेहतर हुआ, अट्ठावन पर कोई विकेट नहीं गिरा। जब दूसरा मैच इस ग्राउंड पर खेला गया, एक बार फिर से कराची किंग्स की टीम ने आइडेंटिकल स्कोर बनाया पहले मैच की तरह ही एक सौ पैंसठ, हालांकि यहाँ पर आठ विकेटें गिरी जिसमें से सात विकेटें स्पिनर्स लेकर के गए। पावर प्ले की शुरुआत हालांकि इनकी जबरदस्त थी, उसके बाद कोलैप्स हुआ इनका। और जैसा मैंने आपको बताया कि जब यहाँ पर ये रन बनाने जाते हैं पावर प्ले के बाद, जब आठ नौ दसवां ओवर हो जाता है, ग्यारहवें बारहवें ओवर से जब रन बनाने जाते हैं बल्लेबाज, तो वहां पर विकेटें गिरती हैं, क्योंकि विकेट फंस करके गेंद आती है ड्राइनेस होने की वजह से। हालांकि उसके जवाब में फिर से क्वेटा ग्लेडिएटर्स की टीम ने पांच विकेट उस मैच को जीत लिया, दो पेस को तीन स्पिन को विकेटें मिली। पावर प्ले की शुरुआत इनकी भी काफी अच्छी थी। और दोनों ही मैचेस में से अगर आप देखें, जो पहला मैच तो सात बजे रात को हुआ था लोकल टाइम के हिसाब से, पाकिस्तान के लोकल टाइम। ये वाला मैच दिन का था, दो बजे दोपहर का हुआ था। ये वाला जो तीसरा मैच हुआ ये भी रात का ही मैच था, शाम को सात बजे। यहाँ पर पहली इनिंग का स्कोर चेंज नहीं कर पाई कराची किंग की टीम, जहां पर पहली इनिंग में तीनों विकेटें पेस हो गई, तो सेकंड इनिंग के अंदर तीन पेस को तीन स्पिन को। पावर प्ले की शुरुआत दोनों ही टीमों की अच्छी थी, विकेट थोड़ा सा सेकंड इनिंग में ज्यादा गिरा जरूर, लेकिन रन भी तीन ज्यादा बने थे। तो एक चीज हमको जो क्लियर कट पता चली कि ये विकेट थ्रू आउट द मैच काफी सिमिलर सी जरूर होने वाली है, लेकिन पहली इनिंग के अंदर यहाँ पर विकेट पर टिक करके ज्यादा बड़ा स्कोर खड़ा कर पाना और सेकंड इनिंग के अंदर उस स्कोर को चेर कर, चेज करना ज्यादा कंपेरेटिवली इजी है। और अभी तक के दो मैचेस तीन में से जीती भी है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम, और उसमें से स्पिन और पेस के आंकड़े अगर आप देखें तो सत्रह विकेटें स्पिन को, बारह विकेटें पेस को मिली है, तो स्पिनर्स डोमिनेट कर रहे हैं। नौ विकेटें पहली इनिंग में, आठ विकेटें सेकंड इनिंग के अंदर। और स्पिन पेस की अगर आप देखें तो दोनों इनिंग्स के अंदर छह छह विकेटें अभी तक के तीन मैच में रही है। तो इस तरह से ये बात तुमको क्लियर है कि पिच के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन लेनी बहुत जरूरी है। और वो इन्फॉर्मेशन जैसे आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, आपको मैं पिक्चर शेयर करके बताऊंगा, बाउंड्री डायमेंशन बताऊंगा, प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर दूंगा, और जो पिच के बारे में ऑब्जर्वेशन मेरी होगी वो ऑडियो के द्वारा बता करके आपको Final Team भी यहीं पर टेलीग्राम के चैनल पर दे दूंगा। तो जाइए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में जो पिन किया हुआ कमेंट है वहां पर लिंक आपको मिलेगा मेरे टेलीग्राम के चैनल का, जिसको जाकर के आपको क्लिक करना है, टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचना है और नीचे के ज्वाइन बटन को क्लिक करके यहाँ पर ज्वाइन हो जाना है। Final Team आपको यहाँ पर मिल जाएगी, जैसे आपको मैंने बताया सारे फर्दर अपडेट्स मिल जाएंगे। और इस वीडियो पर अगर आप एक हज़ार लाइक्स पूरे करवाते हैं तो ग्रैंड लीग की छह टीमें भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। हालांकि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मेरा ग्रैंड लीग का चैनल भी है, जहां पर आपको मैं लगभग हर मैच की ग्रैंड लीग की टीम शेयर करता हूं। उस बैकअप चैनल का लिंक भी मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में, उसको भी अगर आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मेन चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, जहां पर आपको बाकी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है और फाइनल स्मॉल लीग की टीम भी। फिलहाल हम आ चुके हैं प्लेइंग इलेवन की तरफ। कराची किंग्स की तरफ से अगर आप बात करें, जिनकी कमजोरी इनकी बैटिंग रही, हालांकि नाम बड़े बड़े हैं। हालांकि अगर आप आए तो नंबर छह पर कैरान पोलार्ड आते हैं, जो कि बैटर ही इतने बेहतर हैं कि किसी भी दम पर बैटिंग कर सकते हैं। स्पेशलिस्ट बैटर इरफान खान नियाजी भी हैं।
जो कि बेसिकली नीचे आते हैं बैटिंग करने। बाकी शोएब मलिक है, जेम्स विंस है, टिम साइफर्ट है, शान मसूद है, बड़े बड़े नाम है, लेकिन स्पिन को खेलने की इनएबिलिटी इस टीम के पास जो है, स्लोअर वंस को खेलने में दिक्कतें जो इनको होती है, वो इस टीम को अभी तक अगर हम बात करें तो काफ़ी पीछे रखती है। बाकी जो स्पिन खेल भी लेते हैं जैसे शान मसूद जैसे प्लेयर, उनको स्ट्राइक रेट की दिक्कत है, उनसे रन ही नहीं बन रहे। बाकी मोहम्मद नवाज तो ऑलराउंडर है, आपको पता ही है, तीन ओवर की बॉलिंग भी की थी लास्ट वाले मैच में। बाकी जो बॉलर है इनके मेन जैसे हसन अली हो गए, चार ओवर करेंगे, चार ओवर की बॉलिंग मीर हमजा करेंगे, चार ओवर की बॉलिंग जाहिद महमूद करेंगे लेग स्पिनर। बाकी right arm fast medium bowler Blessing Muzarabani जो जिम्बाब्वे से आते हैं, ये भी चार ओवर करेंगे। और एक्चुअली पिछले वाले मैच में इनका स्कोर, इनको बॉलिंग करने का मौका उन्नीस ओवर का ही मिला, तो मोहम्मद नवाज ने वहाँ पर तीन ही ओवर किए। पॉसिबली इस मैच में भी आपको दो से तीन ओवर ही करके देंगे। और शोएब मलिक की बॉलिंग के चांसेस क्या होंगे, क्योंकि इसके पहले हर मैच में बॉलिंग कर रहे थे, पिछले मैच में इनसे बॉलिंग नहीं करवाया गया। थोड़ा सा आगे चल करके देखते कि क्या चांसेस बन रहे हैं इनके बॉलिंग करने के। लेकिन उसके पहले जो ये नंबर ऑफ ओवर्स आए उसमें से आपको बता दूं तो मीर हमजा ने दो ओवर किया था पावर प्ले के दौरान, हसन अली ने एक ओवर किया था, ब्लेसिंग मुजरबानी ने तीन ओवर किए थे पावर प्ले में। बाकी डेथ ओवर के दौरान मीर हमजा का एक ओवर, जाहिद महमूद का एक ओवर, हसन अली का एक ओवर और ब्लेसिंग मुजरबानी का एक ओवर। और एक, एक ओवर की जरूरत पड़ी नहीं, बेसिकली अगर एक ओवर और होता तो हसन अली ही दूसरा ओवर करते डेथ का। और बैटिंग ऑर्डर तो आप देख ही पा रहे होंगे, जिसमें आपको लेफ्ट हैंडर्स की कोई बहुत ज़्यादा नंबर्स तो नहीं है, दो ही प्लेयर है एज ए लेफ्ट हैंडर, बाकी सारे राइट हैंडर्स हैं। बेंच के प्लेयर भी आप उधर देख सकते हैं, नाम बड़े बड़े हैं, बेसिकली देखना पड़ेगा खेलता कौन है। तो ये टीम भी सेकंड वर्स्ट परफॉर्मेंस करने वाली टीम रही इस टूर्नामेंट की। तो ये जब खेलेगी आज के इस मैच में लाहौर कलंदर के खिलाफ, जो कि सबसे खराब परफॉर्मेंस करने वाली टीम रही। हालांकि प्लस पॉइंट है कि पिछला वाला मैच ये टीम जीती है, और साथ ही साथ कराची किंग्स के पास जो प्लस पॉइंट है कि अपने होम ग्राउंड पर खेलेगी। तो ये जो टीम आपको दिखाई पड़ती है लाहौर कलंदर की, इनकी सबसे बड़ी जो नाकामयाबी रही है, एक तो इनके पास जो बैटिंग है, अगर आप इनके पास देखें तो सिकंदर जो नंबर छः पर आते हैं, आप कह सकते हैं कि एक वेल इक्विप्ड बैटर इनको आप मान सकते हैं, फुल फ्लेजेड बैटर जो राइट हैंडेड बैटर होने के साथ साथ ऑफ स्पिन बॉलिंग भी करते हैं। लेकिन पूरे टूर्नामेंट के अंदर इनकी बैटिंग ऑर्डर ही नंबर छः या सात पर रही है, ये नंबर तीन चार के पाँच के बैटर और खिलाया जाता है काफ़ी नीचे। इवन शाहीन आफरीदी भी इनसे ऊपर आ रहे हैं। और इनको अगर आप छोड़ दें सिकंदर रजा को, तो इनके पास जो फुल फ्लेजेड बैटर्स माने जाते हैं उसमें साहिबजादा फरहान है, फ़खर जमान है, रेजी वांडा डसन है और साई होप है। साई होप जो कि वही स्ट्राइक रेट की इनकी समस्या होती है, रन उतने तेजी से इनसे बनते नहीं, तो जो स्पेशलिस्ट बैटर हो गए वो तीन ही होते हैं, सिकंदर रजा को लेकर के चार हो जाते हैं और एक साई होप जो कि पिछले मैच में इंक्लूड किए गए थे स्क्वाड के अंदर और आज भी चेंजेस होंगे। और इसमें से भी देखें तो साहिबजादा फरहान और रेजी वांडा डसन ही ऐसे दो प्लेयर रहे थे जो कि एज अ बैटर परफॉर्म कर पा रहे हैं। और as a bowler Shaheen Afridi केवल एक ऐसे स्टैंड आउट परफॉर्मर रहे अपनी टीम की तरफ से जिन्होंने कंसिस्टेंटली बॉलिंग अच्छी की है। हालांकि जमान खान ने भी शुरुआती मैचेस में अच्छा किया था, बीच में दो मैच में जम के पिटाई हुई थी। पिछला मैच एक बार फिर से वापसी की, इन्होंने चार शानदार ओवर किए पिछले वाले मैच में। बाकी दो ओवर के साथ तैयब ताहिर ने जिन्होंने left arm fast medium bowling की। बाकी जहांदाद खान ये भी left arm fast medium bowler है, शुरू से ही खेल रहे हैं टीम में, दो ओवर किए थे।
डेविड वीजे को शामिल किया पिछले वाले मैच में, अच्छी बॉलिंग की, चार ओवर किए। एहसान हफीज भट्टी जो कि एक left arm off spin bowler है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, इन्होंने दो ओवर किए, एक ओवर किया सिकंदर रजा ने, चार ओवर की बॉलिंग की कप्तान शाहीन आफरीदी ने, जिन्होंने बैटिंग भी अच्छी शानदार की थी। कप्तान के रूप में भी काफी सेफेस्ट पिक है इस टीम की तरफ से। और फखर जमान तो टोटल फेलियर रहे हैं पूरे टूर्नामेंट के दौरान, एक भी पारी इनकी अच्छी आई नहीं है। तो ये इस टीम की कमजोरी रही, ना तो इनकी बॉलिंग कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर पाई है, ना तो बैटिंग। और बाकी बेंच पर इनके पास कार्लोस ब्रेथवेट जैसे खिलाड़ी है, जॉर्ज लिंडे जैसे प्लेयर है, कामरान गुलाम जो कि मौका मिला था कुछ खास कर नहीं पाए, सभी को लगभग मौका इन्होंने दिया। हालांकि अब्दुल्ला शफीक एक ऐसे प्लेयर रहे थे जिनको मौका दिया जा सकता था, लेकिन शुरुआती कुछ मैचेस की फेलियर के बाद बाहर बिठा दिया। जिसमें से पावर प्ले के दौरान शाहीन आफरीदी ने दो ओवर किए, जमान खान ने दो ओवर किए, डेविड वीसे ने भी दो ओवर किए और डेथ में शाहीन अफरीदी का दो, जमान खान का दो ओवर आया था। और जरूरत पड़ने पर अगर बीसवां ओवर इस टीम को मिला करने को तो या तो डेविड वीसे, जो कि डेविड वीसे ही ज़्यादा चांसेस है, और जहां तक खान भी इनके पास एक ऐसे बॉलर हैं जो कि डेथ ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। तो इस टीम के पास भी अगर आप देखें तो एज ए लेफ्ट हैंडर दो ऑप्शन है, एहसान हफीज भट्टी को लेकर के तीन ऑप्शन जिसमें फ़खर जमान आते हैं, इसके अलावा खुद कप्तान शाहीन आफरीदी आते हैं जिनको फुल फ्लेजेड बैटर तो कोई कहेगा नहीं, चले या चले मिस एंड हिट प्लेयर रहेंगे। तो इस टीम के खिलाफ भी अगर आप देखें तो जो शोएब मलिक की बॉलिंग की प्रोबेबिलिटी है वो थोड़ी सी कम दिखाई तो पड़ती है। हालांकि इनकी टीम को अगर आप देखें तो स्पिन को ये टीम भी उतना बेहतर खेलती है, तो शोएब हफी शोएब मलिक से बॉलिंग के एक दो ओवर के चांसेस जरूर बनते हैं, खास करके फ़खर जमान को देखते हुए। और ये दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन आपने देख लिया, बाकी प्लेयर्स का रोल तो आपने देख लिया, स्टैट्स भी देख लीजिए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक जो है, हालांकि सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हैं कि जो कोई प्लेयर होता है पूरे टी ट्वेंटी करियर के दौरान वो पहली इनिंग में कैसा खेलता है, सेकंड इनिंग में कैसा खेलता है, उसकी इनिंग वाइज एनालिसिस यहाँ पर आपको मैंने शेयर कर रखी है, चाहे बैटर हो चाहे बॉलर। जैसे शान मसूद का ही अगर आप देख लें तो सैंतीस का एवरेज होता है पहली इनिंग का, पच्चीस का एवरेज होता है सेकंड इनिंग का, तो पहली इनिंग के बेहतर बैटर हैं। टीम साइफर्ट को भी देखेंगे तो बत्तीस पहली इनिंग का, छब्बीस सेकंड इनिंग का। उसी तरह से बाकी जो बैटर्स हैं उनका तो देखिए, बाकी जो शोएब मलिक, कायरान पोलार्ड और मोहम्मद नवाज जैसे जो ऑलराउंडर्स हैं, जिसमें से कायरान पोलार्ड तो एज ए बॉलर बैटर ही खेल रहे हैं इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर। पहली इनिंग में तैंतीस के एवरेज रन बनाते हैं, सेकंड इनिंग में इकतीस, जो कि काफी सिमिलर है। शोएब मलिक का भी दोनों इनिंग का बैटिंग एवरेज एकदम सिमिलर है, स्ट्राइक रेट बॉलिंग का थोड़ा सा बेटर है सेकंड इनिंग का। पहली इनिंग में ओवरऑल अट्ठाईस गेंदें लगाते हैं एक विकेट निकालने में, सेकंड इनिंग में चौबीस गेंदें, जो भी अपने पूरे करियर में इन्होंने बॉलिंग की है। किसी बॉलर का भी एग्जाम्पल ले लें तो हसन अली एक ऐसे बॉलर हैं जो पहली इनिंग में पंद्रह गेंदें लगाते हैं, सेकंड इनिंग में अट्ठारह। अभी तक जो पूरे करियर में इन्होंने बॉलिंग की है टी ट्वेंटीज में, उसके हिसाब से पहली इनिंग में इनको पंद्रह गेंद लगी है ऑन एन एवरेज एक विकेट निकालने में, सेकंड इनिंग में अट्ठारह। तो पहली इनिंग में ज़्यादा बेहतर खिलाड़ी साबित हुए। मीर हमजा को देखेंगे तो सेकंड इनिंग के बेहतर प्लेयर साबित हुए। जाहिद महमूद भी सेकंड इनिंग के बेहतर बॉलर साबित हुए। ठीक ब्लेसिंग मुजरबानी का भी देखें तो लगभग सिमिलर है, लेकिन सेकंड इनिंग का थोड़ा सा बेटर है। फॉर्म देख लें तो आपको मैंने बताया कि शान मसूद से रन बने नहीं है, थोड़े बहुत रन जरूर बने हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट काफ़ी कम है। टीम साइफर्ट ने जरूर कुछ अच्छा योगदान दे रखा है पिछले दो मैच में। जेम्स विंस ने भी ठीक ठाक पारियां खेली हैं, तो पॉइंट्स जो देते हैं टीम साइफर्ट और जेम्स विंस एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। शोएब मलिक पिछले मैच में तो बॉलिंग नहीं की, बैटिंग से भी बहुत ज़्यादा कामयाबी नहीं मिली है, रन आए हैं तीस चालीस रन लगभग हर मैच में उन्होंने बनाए हैं। कायरान पोलार्ड ने शानदार बैटिंग की पूरे थ्रू आउट द टूर्नामेंट. बाकी मोहम्मद नवाज भी कुछ खास नहीं कर पाए, इरफान खान नियाजी बैटिंग ही इतना नीचे करते तो उतनी बॉलिंग को मिल नहीं पाती, लेकिन जो बॉलिंग इनकी रही है वो ठीक ठाक रही है। मीर हमजा कभी चले हैं, कभी हसन अली, दोनों ने अच्छी बॉलिंग की है पूरे टूर्नामेंट में। मीर हमजा ने तीन विकेट लास्ट वाले मैच में ही लिया था। जाहिद महमूद ने भी चार मैच में पांच विकेट ले रखी हैं। ब्लेसिंग मुजरबानी भी पिछले तीन मैच में पांच विकेट ले चुके हैं। तो बॉलिंग ठीक ठाक इस टीम की रही है। खास करके इस विकेट को ध्यान में रखते हुए इनकी बॉलिंग काफी अच्छी है, जहां पर स्लोअर वन बॉलिंग करने वाले बॉलर भी हैं और स्पिन की वैरायटी भी है। वहीं पर हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट भी देख लें, अगर आप कराची किंग्स के प्लेयर का जब खेलते हैं या लाहौर कलंदर के खिलाफ, तो उसमें जो टॉप परफॉर्मर है शान मसूद का अट्ठाईस का बैटिंग एवरेज है, सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है जेम्स विंस का, ये तो अभी खेले नहीं है। बाकी शोएब मलिक भी तीस के एवरेज से रन बनाते हैं इस टीम के खिलाफ, पांच विकेटें भी हैं सोलह मैचेस में। कायरान पोलार्ड के आंकड़े भी ठीक ठाक हैं। इसके अलावा मोहम्मद नवाज काफ़ी एवरेज है, हालांकि सोलह मैच में ग्यारह विकेटें भी हैं। इसके बाद आते हैं हसन अली जो कि टॉप परफॉर्मर रहे हैं जब बॉलर इस टीम के खिलाफ, इवन मीर हमजा के भी नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। और नीचे अगर आप आए तो एक नंबर आपको तबरेज़ शम्सी का ठीक ठाक देखने को मिलेगा। बाकी बॉलर उतना खास लाहौर के खिलाफ नहीं कर पाए हैं। और उधर अगर आप वेन्यू पर देख लें तो आंकड़े आपको एक बार फिर से वही शान मसूद का थोड़ा सा बेहतर दिखाई पड़ेगा, सत्ताईस के एवरेज है। लेकिन नीचे अगर आप आएँ तो उसके बाद आपको शोएब मलिक दिखाई पड़ेंगे, कायरान पोलार्ड दिखाई पड़ेंगे, जिनके नंबर इस मैदान पर अच्छे हैं। मोहम्मद नवाज पर मुझे उतना भरोसा है नहीं, लेकिन फिर भी पैंतीस में जो सत्ताईस विकेट तो हैं। कुछ खास परफॉर्मेंस इनकी नहीं रही। एक ट्रम्प ऑप्शन ग्रुप में जरूर आप रिस्क लेकर के जा सकते हैं इनके साथ। मेरे हिसाब से इनसे बेहतर कायरान पोलार्ड के नाम का ऑप्शन होगा। बाकी उनतीस मैच में बीस विकेट यहाँ पर हसन अली के हैं, तो इनके आंकड़े शानदार रहे। मीर हमजा थोड़े से कमजोर रहे यहाँ पर, लेकिन बाकी जाहिद महमूद और ब्लेसिंग मुजरबानी इस विकेट पर कामयाबी के साथ बॉलिंग करने में कामयाब रहे हैं। और जैसे तबरेज़ शम्सी ने हेड टू हेड में बेहतर किया, वेन्यू पर भी बेहतर करते हुए दिखाई पड़े हैं। तो ये सारे आंकड़े भी काफ़ी हद तक आपको हेल्प करेंगे कि किसको अपनी टीम में लें और किसको रिस्क के साथ अपनी टीम में लें। लेकिन उसके बाद जब बात आती है दूसरी टीम के लाहौर कलंदर की, इनके प्लेयर्स का भी इनिंग वाइज एनालिसिस आप देख लीजिएगा। बाकी फॉर्म देखें तो साहिबजादा फरहान ने जरूर अच्छी परफॉर्मेंस दी पूरे टूर्नामेंट के दौरान, लास्ट वाले मैच में नहीं चले थे, लेकिन फखर जमान तो पूरे टूर्नामेंट में ही फ्लॉप रहे। एक दो अच्छी पारियां जरूर आई हैं, लेकिन बाकी टोटल फ्लॉप है। रेजी वान डसन ने भी कंसिस्टेंटली रन बना रखे हैं, पिछले मैच में भी चौंसठ रन बनाया था। साई होप कभी खेलते हैं कभी नहीं खेलते, उतने रन इनसे बने भी नहीं। सिकंदर रजा भी कुछ खास नहीं कर पाए, बल्कि फ्लॉप ही रहे। हालांकि बैटिंग ऑर्डर भी बहुत नीचे रहता है, देखना पड़ेगा कि क्या बैटिंग ऑर्डर में कोई प्रमोशन इनको मिलता है या नहीं। शाहीन आफरीदी एक स्टैंड आउट परफॉर्मर ने अपनी टीम की तरफ से कैप्टन परफॉर्मेंस किया है, लेकिन टीम ने नहीं किया है। पिछले मैच में तीस रन भी बनाए, दो विकेटें भी ली, उसके पहले नौ रन दो विकेट तीन विकेट, तो लगातार बॉलिंग में शानदार परफॉर्मेंस। डेविड वीजे भी पिछले मैच में चौबीस रन बनाए, एक विकेट लिया। जहांदाद खान ने भी एक विकेट लिया, दो रन बनाए। बाकी उसी तरह के साधारण परफॉर्मेंस ही रही है। एहसान भट्टी, इन्होंने भी एक विकेट लिया पिछले मैच में। बाकी तैयब अब्बास, इनको पिछले मैच में विकेट नहीं मिला। जमान खान, इन्होंने चार विकेट लिया था लास्ट वाले मैच में। बाकी कामरान गुलाम या बाकी जो बेंच के प्लेयर हैं, इनके भी वो सारे नंबर आप देख सकते हैं जो कि जरूरी हैं उधर इनिंग के हिसाब से एनालिसिस वाले चीज़ को देखते हुए। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट भी अगर आप देख लें कि जब लाहौर के प्लेयर खेलते हैं कराची के खिलाफ तो आंकड़े का साहिबजादा फरहान के देखें तो शानदार है, दो ही बार आउट हुए चार मैच में, इसी वजह से एक पैंसठ का एवरेज है, लेकिन इस वेन्यू पर ये नहीं चले हैं, केवल उन्नीस का एवरेज है। इसके बाद अगर आप देखें तो फखर जमान के आंकड़े हेड टू हेड में भी ठीक है, वेन्यू पर तो और भी बेहतर है। तो देखते हैं एक ट्रम्प ऑप्शन के रूप में आप इनको चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा रिस्की रहेंगे। बाकी मुझे उम्मीद है कि आज ये चलेंगे। बाकी रेजी वान डटसन के तीन मैच में सेवेंटी नाइन रन से, इस मैदान पर तीन मैच में चौहत्तर रन है, तो एवरेज से आंकड़े हैं। बाकी उसी तरह से नीचे आए तो सिकंदर रजा के आंकड़े हेड टू हेड में तो बहुत ही खराब है, वेन्यू पर फिर भी ठीक है।
शाहीन अफरीदी के भी आंकड़े अच्छे खासे आपको दिखाई पड़ जाएंगे। इसके अलावा अगर आप देखें नीचे आते हुए तो जो आंकड़ा आपको बेहतर दिखाई पड़ेंगे कुछ हद तक जहांदाद खान या एहसान भट्टी ने भी दो विकेटें लिए इस टीम के खिलाफ। बाकी जमान खान के आंकड़े बेहतर हैं हेड टू हेड और वेन्यू दोनों जगहों पर। इसके बाद और भी नीचे आए तो वैसे कुछ आंकड़े आपको नहीं देखने को मिलेंगे जिसके दम पर आप टीम को अपनी टीम में किसी को शामिल कर पाएँ। तो जिस तरह से परफॉर्मेंस रही है लाहौर की टीम की, उसी तरह से स्टैट्स भी आपको इंडिकेट करते हैं कि ये टीम थोड़ी सी कमजोर दिखाई पड़ती है। वो अलग बात है कि किस इनिंग की बैटिंग या बॉलिंग होगी उस पर भी काफ़ी हद तक डिपेंड करेगा और वो टॉस के बाद ही हमको पता चल पाएगा। और उसी हिसाब से इन सभी आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए दोनों टीमों के स्ट्रेंथ या वीकनेसेस को ध्यान में रखते हुए जो हमारी टीम बनेगी वो तो आपको मैं टेलीग्राम के चैनल पर दूंगा, जिसको जाकर के आपको ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन से और पिन कमेंट में दिए गए लिंक की मदद से। लेकिन फिलहाल के लिए अभी ये टीम बना करके सेव करके रखिए, जिसमें फ़खर जमान भी मेरी टीम में है जो कि डिफरेंशियल ऑप्शन होंगे। कप्तान हमारे शाहीन आफरीदी हैं, वाइस कप्तान शोएब मलिक। लेकिन आपके पास साहिबज़ादा फरहान और टीम साइफर्ट कोर्ट में दो विकेट कीपर भी है, तीन बैटर, दो ऑलराउंडर और चार बॉलर। तो ये टीम फिलहाल के लिए है, इसको बना करके सेव करके रखनी है। Final Team तो मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा, जिसको जाकर के ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन से, पिन कमेंट से। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिलहाल चलते हैं, नमस्कार।